Hello everyone, science MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो फाइनली NURSING वालों के लिए PERMANENT VACANCY आ चुकी है BHUNESHWAR से। परमानेंट ये रहने वाली है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपकी सैलरी 1,12,400 के समथिंग रहने वाली है, जो कि बहुत ही अच्छी सैलरी मानी जाती है। बेसिकली यहाँ पर कौन कौन अप्लाई करेंगे, बीएससी NURSING वाले अप्लाई करेंगे और जीएनएम के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। PERMANENT VACANCY रहने वाली है, लाइक तो बनता है। स्टाफ नर्स की वैकेंसी है और इसी के साथ जूनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी भी है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस प्रकार घर बैठे आप अपने मोबाइल के माध्यम से इस फॉर्म को भर सकते हो। पूरी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुके हैं और आपको तुरंत अप्लाई कर देना है क्योंकि ये PERMANENT VACANCY रहने वाली है BHUNESHWAR से, ठीक है। ऑनलाइन यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं। तो चलिए अपडेट पहले मैं आपको दिखा देता हूँ और ये हार्ड कॉपी कब भेजनी है, फॉर्म की लास्ट डेट क्या है, सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है, एप्लीकेशन फीस कितने लगने वाली है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं इसका पूरा विवरण। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर ये स्टाफ नर्स की वैकेंसी है और इसके फॉर्म यहाँ पर शुरू हो चुके हैं और यहाँ पर क्लिक करके आप फॉर्म को घर बैठे ही अपने मोबाइल के माध्यम से भर सकते हो, ठीक है। और यह है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था BHUNESHWAR, ठीक है। तो चलिए इसका पहले पीडीएफ देख लेते हैं, फिर मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। यहाँ पर इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया है, ठीक है, Indian Institute of Technology BHUNESHWAR। यहाँ पर क्या-क्या इन्होंने मेंशन किया हुआ है और बहुत सारी वैकेंसी इन्होंने निकाली। कुल सचिव के यहाँ पर सुरक्षा अधिकारी की वैकेंसी, लैब असिस्टेंट की वैकेंसी, सॉफ्टवेयर इंजीनियर की वैकेंसी, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जूनियर इंजीनियर सिविल इसकी वैकेंसी और 21 नंबर पे स्टाफ नर्स की वैकेंसी यहाँ पर निकाली है, जहाँ पर लाखों में सैलरी आपकी रहने वाली है। पर मंथ आपको लाखों रुपए की वेतन यहाँ पर मिलने वाली है। मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी भी यहाँ पर रहने वाली है और असिस्टेंट रजिस्ट्रार की भी यहाँ पर वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फीस क्या रहने वाला है और इनके नियम और शर्तें क्या है उसको देख लेते हैं, ठीक है। क्योंकि 21 नंबर पे आपने देखा होगा कि NURSING की वैकेंसी है 21 नंबर पे, ये देखिए, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और नीचे जूनियर टेक्नीशियन की, ओके। तो चलिए यहाँ पर और भी वैकेंसी देख लेते हैं और इनके निर्देश यहाँ पर हमको देखना होगा। तो देखो फॉर्म आपको ऑनलाइन ही भरने होंगे और इसकी जो हार्ड कॉपी है वो आपको जमा करानी होगी। जी हाँ बिल्कुल। अब आप चाहो तो कोरियर के माध्यम से भेज सकते हो, आप चाहो तो स्पीड पोस्ट भी कर सकते हो, बट आपको फॉर्म ऑनलाइन ही भरना होगा और उसका जो प्रिंट आउट निकलेगा वो आपको भेजना होगा। कहाँ पर, जो यहाँ पर एड्रेस दे रखा है, चलो मैं आपको पहले एड्रेस दिखा देता हूँ, वहाँ पर आपको भेजना होगा, तभी आपका फॉर्म मान्य होगा, ठीक है। ये वाला ये वाला एड्रेस नोट करो आप, सहायक रजिस्ट्रार भर्ती निकली है और यहाँ पर पूरा एड्रेस इन्होंने दे रखा है। तो इस एड्रेस पर साफ साफ लिखा हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट भेजने का पता निम्न प्रकार है। तो यहाँ पर मैंने आपको पता यहाँ पर बता दिया। अब आप चाहे तो स्पीड पोस्ट यहाँ पर करो या फिर कोरियर के माध्यम से भेजो या फिर आप खुद जाके यहाँ पर जमा कराओ, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए पहले फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ से भरना है वो देख लेते हैं। और यहाँ पर नाम मात्र आपकी एप्लीकेशन फीस लगने वाली है, बहुत ही कम आपकी एप्लीकेशन फीस यहाँ पर लगने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर 500 के समथिंग आपका लगेगा। ये देखिए जूम आउट कर लेते हैं इसको थोड़ा ताकि आपको अच्छा सा दिखे। तो देखो वेबसाइट तो W W W dot I I T B B S dot A C dot in, ठीक है, यहाँ पर फॉर्म भर के हम आपको दिखा देंगे। और अंतिम तिथि 3 जून 2022 है। आवेदन की हार्ड कॉपी प्राप्त करने की अंतिम तिथि 13/6/2022 रखी गई है, ठीक है। यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में दे रखा है। आवेदन की उम्मीदवार का समर्थन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता और यहाँ पर सत्यापित जो प्रतियां हैं ना, आपको आवेदन का एक प्रिंट आउट तेरह छः या उससे पहले संस्था में पहुंचना होगा। देखो ये इसकी क्लोजिंग डेट है, इससे पहले आपको पहुंचाना होगा। संपूर्ण आवेदन स्पीड पोस्ट, मैंने बोला ना, या तो स्पीड पोस्ट या फिर कुरियर आदि के माध्यम से भेजा जा सकता है। डाक में किसी भी प्रकार के विलंबन के लिए संस्था जिम्मेदार नहीं है। मान लो डाकघर वाले अगर नहीं पहुंचाते हैं ना, तो इसमें गलती डाकघर वालों की है, संस्था की नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा उनको बोलना कि जल्दी टाइम पे पहुंचाए। तो यहाँ पर आवेदन तभी माना जाएगा, स्पीड पोस्ट या फिर कोरियर आदि के माध्यम से आप भेज सकते हो। और यहाँ पर आवेदन को पाँच सौ रुपये, ठीक है, ये आपकी फीस यहाँ पर लगने वाले फाइव हंड्रेड रुपीज़। इसके बदले में आपको लाखों की यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब मिल रही है। उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि वे ऑनलाइन आवेदन में सही से ईमेल पता भरे। यहाँ पर ईमेल आईडी इंपॉर्टेंट है और मैं तो कहता हूँ कि हर एक स्टूडेंट के पास ईमेल आईडी होना जरूरी है, क्योंकि ये फॉर्म ईमेल आईडी के बेस पर ही पूरा का पूरा ईमेल आईडी जरूरी है। यहाँ पर सभी ईमेल के माध्यम से किया जाएगा यहाँ पर प्रोसेस। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि क्यों जरूरी है, ठीक है। ओके, ऑनलाइन आवेदन पत्र में प्रदान की जा रही जानकारी आपको शुद्ध एवं अच्छे से भरना है। जैसे आपका जो परसेंटेज है वही भरना है, जो नंबर है वही भरना है, जितना अटेम्प्ट है वही भरना है। किसी भी पद के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवार को ये सुनिश्चित करना है कि पद के लिए सभी पात्र शर्तें उनको पूरा करना चाहिए। तो ये कुछ टर्म एंड कंडीशन है, ये तो हम भेज देंगे। चलिए अब अप्लाई करके देख लेते हैं फॉर्म को।
जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हम आ चुके हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। लिंक तो देखो टेलीग्राम पर भेजेंगे हम, कहाँ पर? टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान BHUNESHWAR की ऑफिशियल वेबसाइट है। और जैसे हम नॉन टीचिंग वाली स्टाफ रिक्वायरमेंट पे आएंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसी हमको नजर आएगी, ठीक है ना। टोटल 23, तो हमको 21 वाली पे फोकस करना है स्टाफ नर्स। और इनके सामने देखो आप 3 जून 2021 क्लोजिंग डेट है और यहाँ पर पीडीएफ भी मिल जाएगा और इसके सामने क्लिक here दिख रहा होगा ना, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। क्लिक here नीचे से नंबर तीसरा इस वाले पे, तो यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया तो नया इंटरफेस ओपन हो गया। तो मैंने बोला था पहले कि ईमेल आईडी जरूरी है, तो ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर इंटर करने हैं। तो चलिए यहाँ पर हम ईमेल आईडी इंटर कर देते हैं, जो भी हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे ना तो वो ईमेल आईडी इंटर करनी होगी। ओके, तो हमने ईमेल आईडी अपनी और पासवर्ड हमने इंटर कर दिए और हमने यहाँ पर सीधा जितना भी कैप्चर था वो फिलअप कर दिया। तो सक्सेसफुली होते ही इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आएगा, जहाँ पर आपसे बोला जाएगा कि जो आप यहाँ पर पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करोगे वो ये साइज होना चाहिए 240 300 का, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो सिग्नेचर है उसका साइज ये होना चाहिए। एक ब्लैंक पेपर पे आपको सिग्नेचर करना है, जो भी आपका सिग्नेचर है ना वो आपको अपलोड करना है। इसके बाद आपको मार्कशीट फोटोकॉपी अपलोड करनी है, ठीक है। तो सीधा आपको क्या करना है, ये प्रोसीड वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हमने क्लिक कर दिया तो अब नया इंटरफेस ओपन होके आ गया, ठीक है, इस प्रकार का। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो घर बैठे मोबाइल के माध्यम से भी इस पोस्ट को आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ से हमको पोस्ट को क्या करना है, सिलेक्ट करना है। तो हमने क्लिक किया तो यहाँ पर डायरेक्ट और डेपुटेशन दो तरह के पोस्ट है, जो आपको सुटेबल लगे उसके लिए अप्लाई कर देना, सिंपल सी बात है। और यहाँ पर स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4, स्टेप 5, ठीक है, इनमें आपका अप्लाई होने वाला है। अब आपको क्या करना है, have you apply previous, क्या आपने पहले भी अप्लाई किया है, वो इन्फॉर्मेशन भर देनी है आपको, ठीक है। आईआईटी BHUNESHWAR एम्प्लॉय डिटेल आपको भरनी है। इसके बाद आपका नाम, मिडल नेम, कहाँ से, 10वीं की मार्कशीट से, 12वीं की मार्कशीट से देख के, डेट ऑफ बर्थ 10वीं की मार्कशीट का, नेशनलिटी इंडियन, जेंडर जो भी आपका है, यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकता है। जी हाँ बिल्कुल, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई करेंगे। यहाँ कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट कर देनी है आपको, जो भी आपकी कैटेगरी है। और इसके बाद आधार की ज़रूरत यहाँ पर रहने वाली है, आधार नंबर, और इसके बाद आपके कॉन्टैक्ट नंबर की रिक्वायरमेंट, और यहाँ पर पासपोर्ट साइज के फ़ोटो की रिक्वायरमेंट, ईमेल आईडी आएगी, ठीक है। और यहाँ पर एड्रेस जो आपके आईडी में दे रखा है ना, आधार में दे रखा होगा पीछे, तो वो आपको फिलअप करनी है। पिन कोड को, सिटी को, इनको अच्छे से फिलअप करना है आपको।
और एक बार अवश्य देख लेना। फिर आपको सेव और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट आपको कर देना है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से पेमेंट होने के बाद फिर आपका डिग्री जो है, डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड करना है। तो इस प्रकार आप फिर इसका प्रिंट आउट निकलवाओगे और फिर इसको सेंड कर देना है प्रिंट आउट को, जो मैंने एड्रेस आपको बताया था। तो इस प्रकार आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दी जाएगी, टेलीग्राम को फॉलो कर लेना। टेलीग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, Mksbro5 नाम है, इस नाम से आपको टेलीग्राम मिल जाएगा, Mksbro5 नाम से। पीडीएफ लिंक सब कुछ यहीं मिलेगा आपको।